यही तो आरोब है निहाजी कि आप विपक्ष का मोहरा बन गई है जो योगी सरकार पर विपक्ष जो आरोब लगाता है वही काम आप कर रही है आप तू गया बेटा आप तू गया देख तेरी उकाद मैं दिखाता हूं तुझे देख चलिए शुरू करते हैं नहीं मैं समझती हूँ कि एक लोग कलाकार को, कवी को, लेखक को, साहित्यकार को, मीडिया को, लोग गाईकाओं को विपक्ष की भूमिका में ही रहना चाहिए परे पाप रे ये तो धोती खोल रहा है अब ये बजा आगा ना बिलो रस्ते हूँ विपक्ष के हाथों में खेलना चाहिए जो बेरुजगारों की आवाज उठाती है जो मजदूरों की बात करती है जो किसानों की बात करती है जो वन्चितों जो शोशितों की बात करती है मैंने अपराद किया है नहीं मुझे क्यों नोटिस बेजा गया? मुझे क्रिमिनल की तरह क्यों ट्रीट किया गया तुम्हें शरम है कुछ कुछ शरम हाया है पहले तो मेरे ससुराल में पहुच गए अमबेड कर नगर वहां से बात नहीं बनी तो दिल्ली चले गए इतनी सक्रियता दिखाई या यूपी पुलिस ने समझ रहो समझ रहो समझ रहो समझ रहो इतनी सक्रियता किसी और मामले में दिखाई ना दिखाई नेहा सिंग्राथ और को नोटिस पकड़ने पकड़ाने के लिए कानपुर्दे हाथ से चलके सीधे यूपी चली गई इतना छोटा पहले कभी नहीं हुआ होगा देश अर्म हो मैं डरी नहीं हूँ और मैं क्यों डरूंगी मैं बार बार कह रही हूँ ना कि मैं अनुच्छेद 19 में विश्वास रखती हूँ बोलने पढ़ने रहने घूमने समुदाय वेवसाय इन सब की मुझे आजादी है आप रोग पाओगे सिस्टम रोग पाएगा सरकार रोग पा मैं पिछले 20 सालों से लोग गीतों पर काम कर रही हूँ वर्तमान में भोजपूरी लोग गीतों में जैसी अश्लीलता फैली हुई है आप लोगों को भी पता है ना बात तो सही है कोई चोलिया के हूँ कराजा जी गा रहा है कोई लांगा रिमोट से उठा के सांज़त पूछ रहा है जी आज सरकार से सवाल कोई पूछ पाने के हिम्मत कर पा रहा है मैं आपके सामने बोल रही है मीडिया भी नहीं कर पा रही है हिम्मत वागा सी रहा है मीडिया भी इम्मत नहीं कर पा रही है आप निउस देखती है नहा जी लो भय यह भी ने निउस ने खले बताओता नहीं आप प्लीज देखिये मैं आपसे निवेदन कर रहा हूं जतने प्रेश्ण बुलेस प्रशासन सरकार केंद्र सरकार यूपी सरकार पर हम उठाते हैं माफ कीजेगा एक गाना गाल देने से आप हमारी भुमिका को कमतर नहीं कर सकते हैं आप आपने कहा आपने कहा कि आप हमारा निउस देखिये हम यह चलाते हैं वो चलाते हैं इहसान करते हैं यह बिग गई है गोर्मेंट आप गोर्मेंट में कुछ नहीं है